Hello everyone, today we are going to start a new chapter periodic properties and in this video we are going to discuss level 1 question 1 to 10. Let's start from question 1. Question 1 हमें क्या बोल रहा है? Which is not similar characteristic about the electronic configuration of beryllium, magnesium and calcium. तो beryllium, magnesium and calcium ये हमारे पास सेकेंड ग्रुप एलिमेंट है किसमें? पीरियोडिक टेबल में। और इन सभी एलिमेंट्स को अपन कॉमनली क्या यूज कहते हैं? Alkaline earth metal. और एक और प्रॉपर्टीज है कि इनकी जो आउटर मोस्ट शेल है उनमें हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स किसमें होंगे? एस सब शेल में होंगे, वो भी टू पेयर के फॉर्म में। तो हमारे पास क्योंकि एस सब शेल में केवल एक ही ऑर्बिटल होता है तो इसलिए पेयर्ड फॉर्म में इलेक्ट्रॉन होंगे। तो सबसे पहला ऑप्शन देख लेते हैं कि all the atoms have a pair of S electrons in their outermost energy level, true है। फिर बोला गया all the atoms contain a pair of P electrons in the outermost energy level, तो आउटर मोस्ट शेल में केवल यहाँ पर एस इलेक्ट्रॉन्स होंगे क्योंकि ये एस ब्लॉक वाला ग्रुप है, ठीक है। आउटर मोस्ट शेल में केवल पी इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, यहाँ पर पी इलेक्ट्रॉन्स होंगे ही नहीं। जैसे बेरिलियम फोर का अपन देखें one S two two S two, इसके साथ आप मैग्नीशियम में देखें तो मैग्नीशियम ट्वेल्व है तो one S two two S two two P six and three S two, तो यहाँ पर आउटर मोस्ट शेल ये है। तो आउटर मोस्ट शेल में केवल यहाँ पर एस इलेक्ट्रॉन्स है। सिमिलरली कैल्शियम का आप देखेंगे तो हमारे पास हो जाएगा one S two two S two two P six three S two three P six four S two, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। और फिर सी और डी करेक्ट होंगे, अल्कलाइन अर्थ मेटल और सेकंड ग्रुप एलिमेंट्स है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है second, the elements with atomic number one one seven and one two zero are yet to be discovered, in which group would you place these elements when discovered. तो इन दोनों एलिमेंट्स का अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं। तो यदि जेड एटॉमिक नंबर हमारे पास वन वन सेवन है तो इसका एटॉमिक नंबर आपको लिखना है। तो अपन यहाँ पर एक नोबल गैस का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन अपन कांस्टेंट रख लेते हैं। तो पहले अपन चेक कर लेते हैं कि वन वन सेवन की नियरर कौन सी नोबल गैस आएगी। तो यहाँ पर helium, neon, argon, krypton, xenon, radon और सबसे लास्ट में यू यू ओ। तो यहाँ पर हमारे पास देखिए हीलियम का एटॉमिक नंबर टू है, इसमें आप क्या कर देंगे प्लस एट यूनिट ऐड करेंगे तो टेन हो जाएगा। फिर इसमें प्लस एट ऐड करेंगे तो यहाँ पर एटीन हो जाएगा। फिर इसमें प्लस एटीन यूनिट ऐड करेंगे तो यहाँ पर थर्टी सिक्स हो जाएगा। फिर प्लस एटीन तो यहाँ पर फिफ्टी फोर। फिर आप प्लस थर्टी टू यूनिट्स का एडिशन करेंगे तो ये एटॉमिक नंबर हमारे पास एटी सिक्स हो जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा वन वन एट।
ठीक है, अब यहाँ से स्टार्ट होता जा रहा है कि ये फर्स्ट पीरियड है, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, इस तरह से। तो यहाँ पर वन वन सेवन जो है वो किसके बाद आया होगा, यहाँ पर रेडोन के बाद वाले पीरियड में स्टार्ट हुआ होगा। तो यहाँ पर ये फर्स्ट था, यहाँ पर सेकंड, यहाँ पर थर्ड पीरियड, ये fourth period, fifth period, sixth period. तो ये जो होगा ये सिक्स्थ पीरियड के बाद वाले पीरियड में आएगा वन वन सेवन एलिमेंट। तो हमारे पास आप रेडॉन यहाँ पे रख देंगे। अब सेवन पीरियड जो स्टार्ट होगा वो किससे स्टार्ट होगा, सेवन एस से और सेवन पी से ख़त्म होगा। अब इसके अंदर जो होंगे वो क्या होंगे, सेवन माइनस वन आप करेंगे सिक्स डी, फिर सिक्स सेवन माइनस टू, इस तरह से अरेंजमेंट होता ही है। N S, N P, N minus one D, N minus one F, sorry N minus two F, N minus three G. ये तब तक वैल्यू इस तरह से कब तक करते रहेंगे, आपको कंडीशन फुलफिल करनी होती है कि एन जो होना चाहिए वो ग्रेटर देन एल होना चाहिए ऑलवेज। तो हमारे पास यहाँ पर आप एल की वैल्यू रखें जीरो वन टू थ्री फोर, तो ये एस के लिए होती है, यहाँ पर पी, डी, एफ और ये जी। ठीक है, तो यहाँ पे सिक्स डी हो जाएगा क्योंकि एन की वैल्यू सिक्स है और एल की वैल्यू क्या है टू है। बट फिर अपन देखेंगे यहाँ पे फाइव एफ, तो ये भी वैलिड हो जाएगा, बट फोर जी यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एन और एल की वैल्यू क्या हो रही है, बराबर हो जा रही है। तो अपने पास यही होंगे। अब इलेक्ट्रॉन फिलअप करते हैं तो यहाँ पर एट्टी सिक्स हो गया, उसके बाद seven S two, five F fourteen, six D ten और सेवन पी फाइव आएगा। ठीक है, तो ये आपके पास कौन सी फैमिली का एलिमेंट आ रहा है, ये हमारे पास हेलोजन फैमिली का आ रहा है, हेलोजन फैमिली। तो हेलोजन फैमिली का जो ग्रुप नंबर होता है वो होता है हमारे पास सेवनटीन्थ। सिमिलरली अपन दूसरा एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे जो कि हमारे पास वन ट्वेंटी है, तो वन ट्वेंटी का हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर यू यू ओ यू, ये हमारे पास वन वन एट है, तो यहाँ पर ये सेवन पीरियड, तो इसके बाद में यहाँ पे क्या हो जाएगा, जस्ट वन वन एट के बाद में एट्थ पीरियड स्टार्ट होगा, यानी एट एस टू। तो हमारे पास ये एस ब्लॉक आ गया और उसमें भी ग्रुप नंबर हमारे पास क्या होगा, एल्कलाइन अर्थ मेटल वाले ग्रुप में होगा, तो सेकंड ग्रुप हो जाएगा इसका। तो हमारे पास ग्रुप यहाँ पर अपन पूछें कि कौन से ग्रुप्स में होंगे, सेवनटीन्थ और टू, तो हमारा ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है third, the most electropositive element possesses the electronic configuration. तो पीरियोडिक टेबल में इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर एल्कली और एल्कलाइन अर्थ मेटल शो करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास उनके आउटर मोस्ट शेल में देखिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है जो रिमूव करके नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन कर लेते हैं। एल्कली मेटल्स ज़्यादा शो करेंगे। तो हमारे पास इसमें देखिए कि एल्कली मेटल्स में लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, सबसे ज़्यादा सीजियम इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर शो करता है। तो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया हुआ है ये हमारे पास क्या है, लिथियम का। यहाँ पर आप देखिए तो ये किसका हो रहा है, नियॉन प्लस थ्री एस टू, हमारे पास सोडियम के बाद मैग्नीशियम का, और यहाँ पर जीनॉन प्लस सिक्स एक्स वन किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, सीजियम का। यहाँ पर सीजियम 55 होता है, जीनॉन का एटॉमिक नंबर हमारे पास 54 है। तो सबसे ज़्यादा एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करके यहाँ पर नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लेगा ये। तो ये जो बनेगा कैटायन इसका सीजियम प्लस बहुत इजीली बन जाता है। या आप इस तरह से समझ सकते हैं कि ग्रुप में टॉप टू बॉटम यदि आप जाते हो तो हमारे पास नंबर ऑफ शेल बढ़ते हैं तो रेडियस बढ़ती है। रेडियस बढ़ने की वजह से आपके आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन होगा उसको रिमूव करना बहुत ही ईजी हो जाता है, तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर ये ज़्यादा शो करेगा। तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, जो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर शो कर रहा है, ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट है fourth, which one of the following elements show both positive and negative oxidation state. तो हमारे पास देखिए सीजियम, सीजियम हमारे पास किस में आ रहा है, फर्स्ट ग्रुप में आ रहा है एल्कली मेटल्स में, और ये मोस्टली क्या देता है, सीजियम प्लस। सिमिलरली फ्लोरीन जो है वो हेलोजन फैमिली में आता है और ये हमेशा माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट देता है। जीनोन हमारे पास नोबल गैसेस है जो कि नॉन जनरल केसेस में रिएक्ट नहीं करता है, तो यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगी वो जीरो होती है। अब बचा यहाँ पर आयोडीन, आयोडीन भी हमारे पास हेलोजन फैमिली में आता है, तो आई माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट तो ये शो करेगा ही करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेकर नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन कर लेगा। बट आयोडीन में आप यदि देखें तो fluorine, chlorine, bromine, iodine top to bottom जाने पे हमारी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो डिक्रीज करती जाती है, तो आयोडीन काफ़ी लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है compare to other halogen compound. तो जब आप इसको दूसरे हेलोजन कंपाउंड के साथ कंबाइन करते हैं, जैसे यहाँ पर आई सी एल यदि अपन बना दें तो हमारे पास क्या बनेगा, इसको डिसोशिएट करने पे आई प्लस और सी एल माइनस, यहाँ पर iodine plus one oxidation state भी शो कर सकता है। तो iodine can show plus one as well as minus one oxidation state. तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसमें सीजियम क्यों नहीं शो कर सकता, क्योंकि लेफ्ट टू राइट यदि आप देखें तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, तो ये सबसे लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स है, और हमारे पास इनके इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी ज़्यादा है बजाय इलेक्ट्रॉन लेने की। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है fifth question, the number of elements present in fifth period. तो फिफ्थ पीरियड में कैसे निकालेंगे, एन की वैल्यू आप फाइव रख लीजिए। अब स्कीम क्या है हमारे पास कि कोई भी पीरियड एन एस से तो स्टार्ट होता ही है और एन पी पे ख़त्म होता है, और इन इन बिटवीन हमारे पास जो एलिमेंट्स होंगे वो कैसे होंगे, N minus one D, N minus two F, N minus two G, इस तरह से चलता जाएगा। ये स्कीम फॉलो करते रहेंगे, बस एक ही कंडीशन है कि एन हमेशा एल की वैल्यू से ग्रेटर होना चाहिए। ठीक है, अब एल की वैल्यू आप देख लीजिए zero one two three four, zero के लिए एस सबशेल होता है, P subshell, D subshell, F subshell और यहाँ पर जी सबशेल। ठीक है, तो अपन एन की वैल्यू रख लेते हैं, तो यहाँ पे फाइव एस हो जाएगा, यहाँ पर फाइव पी हो जाएगा। अब ये हमारे पास फोर डी, फोर डी के बाद में यहाँ पर आप आगे जाएंगे तो हमारे पास थ्री एफ होना चाहिए, पर एफ के लिए ऑलरेडी एल की वैल्यू भी थ्री है और एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री है, तो दोनों बराबर नहीं हो सकते, तो ये नहीं होगा। तो फिफ्थ पीरियड में केवल फाइव एस, फोर डी और फाइव पी ही आएंगे सबसेल। अब इनमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन देखिए, यहाँ पर फाइव एस टू भरा जा सकता है, फोर डी टेन और फाइव पी सिक्स। ये मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो हर इलेक्ट्रॉन के करस्पॉन्डिंग एक एलिमेंट होगा, तो टोटल एलिमेंट्स हमारे पास कितने हो जाएंगे, total elements in fifth period हमारे पास two plus ten plus six, तो यहाँ पर टेन प्लस सिक्स ये एटीन हो गया। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स्थ, इसमें पूछा गया है which of the following arrangement show the correct order of decreasing paramagnetism. तो पैरामैग्नेटिज्म का सिंपल मीनिंग है कि वहाँ पर स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, या आप सिंपल देख सकते हो decide by the number of unpaired electron, number of unpaired electrons, क्योंकि हमारे पास जो स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो हमारे पास डिपेंड करता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पे। ये हमारा फॉर्मूला होता है स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट को कैलकुलेट करने का। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतना ही स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट होगा, उतना ही पैरामैग्नेटिक बिहेवियर वहाँ पे शो करेगा। तो सिंपली अपने को इन सभी के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेने। तो अपन देखते हैं नाइट्रोजन का। सबसे पहले नाइट्रोजन सेवन होता है एटॉमिक नंबर, ऑक्सीजन का एट होता है, एल्यूमिनियम का थर्टीन, कैल्शियम का ट्वेंटी। अब नाइट्रोजन में अपन देखें यहाँ पर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है helium two S two two P three. Oxygen का हमारे पास क्या हो जाएगा, helium two S two two P four. Aluminium का हमारे पास हो जाएगा neon three S two three P one और कैल्शियम का हो जाएगा argon फोर एस टू, ठीक है। इन नोबल गैसेस के लिए तो कंप्लीट हमारे पास कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। लास्ट वाले सेल्स में देखेंगे बस यहाँ पर, तो यहाँ पर टू पी थ्री में आप देखिए तीनों के तीनों इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड होंगे। टू पी फोर में देखें, टू पी फोर में दो अनपेयर्ड होंगे, यहाँ पर केवल एक होगा, यहाँ पर दो होंगे। तो हमारे पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो कितने होंगे, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे टू, यहाँ पर वन, यहाँ पर जीरो। तो सबसे ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हमारे पास कहाँ हो रहा है, नाइट्रोजन में। तो हमारे पास पैरामैग्नेटिज्म का जो ऑर्डर होगा वो क्या होगा, नाइट्रोजन में सबसे ज़्यादा, then oxygen, then aluminium, then calcium. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट आ रहा है यहाँ पर, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, एल्यूमिनियम, कैल्शियम। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सेवन्थ, इसे बोला गया है outer electronic structure of lawrencium, जिसका एटॉमिक नंबर 103 है। तो हमारे पास सिमिलरली जेड की वैल्यू 103 दी गई है और आपको helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। अब यहाँ पे 2 10, ये हमारे पास कितना हो जाएगा आर्गन 18 पे, 36 यहाँ पर 54 और जीनोन 86 पे। और इसके बाद वाला जो है यू यू, ये हमारे पास क्या हो जाएगा 118। तो हमारे पास 86 और इसके बीच में होगा। तो ये फर्स्ट एल पीरियड है, second, third, fourth, fifth, sixth, ये सिक्स्थ पीरियड पे आ रहा है। इसके बाद यानी रिटेन, तो हमारे पास क्या हो जाएगा रेडोन के बाद में सेवन्थ पीरियड आ रहा है, यानी सेवन एस और यहाँ पर सेवन पी होना चाहिए। इसके बाद में आप रिवर्स जाएंगे तो हमारे पास सिक्स डी और फाइव एफ हो जाएगा। Four F possible, four G possible नहीं होगा क्योंकि इसके लिए एन और एल दोनों सेम हो रहे हैं। अब अपन इलेक्ट्रॉन्स की फिलअप करेंगे सिंपल। तो रेडोन हमारे पास यहाँ पर 86 है तो यहाँ पर 2 हो जाएगा। इसके बाद तो हमारे पास यहाँ पर 14 आ जाएंगे। अब ये जो हो गए ये 102 तक हो गए। अब एक इलेक्ट्रॉन केवल सिक्स डी वन में जाएगा। तो टोटल हमारे पास कितने आ गए 103 इलेक्ट्रॉन्स अपन ने फिलअप कर दिए। 86 प्लस 2 प्लस 14 प्लस 1 हमारे पास 103 होगा। तो ये फाइनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। सेवन पी में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं जाएगा। तो कौन सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इससे मैच कर रहा है हमारे पास, radon five F fourteen six D one seven S two. तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एट्थ, इसे बोला गया the elements with the lowest atomic number that has a ground state electronic configuration of n minus one d six N S two is located in the. तो हमारे पास आप देखेंगे एस जो पीरियोडिक टेबल है उसके फर्स्ट पीरियड में तो हाइड्रोजन हीलियम रहते हैं, फिर सेकंड पीरियड में भी केवल एस पी होंगे, ये फर्स्ट पीरियड है, यहाँ पे सेकंड पीरियड और थर्ड पीरियड, थर्ड पीरियड में भी हमारे पास एस और पी एलिमेंट्स ही होते हैं। फोर्थ पीरियड में जाकर हमारे पास डी ब्लॉक का इंट्रोडक्शन होता है, यहाँ पर मिडिल में, जिसको आप थ्री डी सीरीज भी कहते हैं, थ्री डी सीरीज। तो थ्री डी सीरीज में हमारे पास मिड में यहाँ पर जाकर ये कॉन्फ़िगरेशन आएगा कि three D six four S two, ठीक है। ये फर्स्ट लोएस्ट एटॉमिक नंबर होगा जिसके लिए हमारे पास N minus one D six N S two configuration attain होगा। तो हमारे पास कौन से पीरियड में आ रहा है ये? फोर्थ पीरियड में। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ninth, which of the following sets of atomic numbers correspond to elements of group 16। तो हमें ग्रुप 16 एलिमेंट को चेक करना है। सबसे पहले अपन देखें कि ग्रुप 18 जो होता है वो हमारे पास नोबल गैस का होगा, हीलियम, नियोन, आर्गन, क्रिप्टोन, ये हमारे पास एटीन्थ ग्रुप होगा। उसके बाद हेलोजन्स वाले जो है फ्लोरीन, क्लोरीन, ये सब हमारे पास सेवनटीन्थ ग्रुप होंगे। और ऑक्सीजन फैमिली जो होगी वो सिक्सटीन्थ ग्रुप होगी। तो हमारे पास एटॉमिक नंबर देखना है तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर 8 होता है। इसके बाद वाले जो एलिमेंट्स होंगे उनका एटॉमिक नंबर किस तरह से होगा, एट प्लस एट, यहाँ पर हमारे पास कितना हो जाएगा 16। फिर इसी के साथ में आप क्या करेंगे, 8 और ऐड करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास, सॉरी इसमें अरेंजमेंट अपन इसी के बेसिस पे करेंगे। जैसे यहाँ पर helium, neon, argon, krypton, xenon, radon किया गया। तो हमारे पास यहाँ पर आप देखिए कि हीलियम 2 यहाँ पर 10 हो गया था तो प्लस एट हुआ था, इसके बाद प्लस एट अपन ने किया, क्रिप्टोन 36 यानी प्लस एटीन हुआ है, तो यहाँ पर अपन प्लस एटीन करेंगे, तो ये 18 करने पे हमारे पास आ जाएगा 34। फिर आप क्या करेंगे, फिर 18 करेंगे यूनिट्स ऐड, तो यहाँ पर यह आ जाएगा कितना 52। ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास जो सिक्सटीन्थ ग्रुप के एलिमेंट्स है उनके एटॉमिक नंबर है 8, 16, 34, 52। तो ऐसा कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, 8, 16, 34 एंड 52। ये अपन पीरियोडिक टेबल से भी रीचेक कर सकते हैं, जैसे कि हमारे पास यहाँ पीरियोडिक टेबल दी गई है। अब हमारे पास यहाँ पर देखिए सिक्सटीन्थ ग्रुप ये है 8, 16, 34, 52। तो आप क्या कर सकते थे, 8 प्लस 16 से प्लस 8 यूनिट का चेंज हुआ है, फिर 16 से 34 से प्लस 18 यूनिट का, फिर हमारे पास प्लस 18 यूनिट का, इसके बाद में प्लस 32 यूनिट का, और यहाँ से भी प्लस 32 यूनिट का। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है tenth, the atomic number of the metallic and non metallic elements which are liquid at room temperature respectively are. तो रूम टेम्परेचर पर मेटेलिक एलिमेंट जो लिक्विड होता है दैट इज मरकरी।
और नॉन मेटेलिक एलिमेंट्स में जो लिक्विड होता है दैट इज़ ब्रोमीन। अब हमारे पास इनके एटॉमिक नंबर यदि मैं बताऊं तो हमारे पास जो ब्रोमीन है उसके लिए एटॉमिक नंबर की जो वैल्यू होती है वो होती है थर्टी फाइव, और यहाँ पर मरकरी के लिए कितनी होगी, मरकरी लिक्विड के लिए एटॉमिक नंबर होता है हमारे पास एटी, जो कि अपन पीरियोडिक टेबल से भी रीचेक कर सकते हैं। अपन ने यहाँ पर आप देखिए ब्रोमीन का एटॉमिक नंबर थर्टी फाइव है और मरकरी का एटी है। तो हमारे पास कौन सा कॉम्बिनेशन यहाँ पर करेक्ट होगा, पहले मेटेलिक का लेना यानी एटी देन थर्टी फाइव, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।